Hello friends, good evening to all. एक बार फिर से आप सब लोगों का Nursing education यूट्यूब चैनल के ऊपर हार्दिक स्वागत है। हम स्टार्ट कर रहे हैं NORCET 2023 के लिए N clex series respiratory system part ten के अंदर कुछ और इंपॉर्टेंट एमसीक्यू की बात करेंगे। इससे पहले हमने सीओपीडी के बारे में, एम्फाइसीमा के बारे में, अस्थमा के बारे में, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन के बारे में, लेरिंजेक्टमी के साथ में नर्सिंग प्रायोरिटी, इसके अलावा निमोनिया, ये सारी चीज़ों के बारे में एमसीक्यू के डिस्कशन की, एमसीक्यू के साथ में इन चीज़ों को समझने की कोशिश की। अगर आप लोग थ्योरेटिकल पोर्शन को पढ़ने के बाद में एमसीक्यू सेशन अटेंड करते हैं तो ये आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। अगर आप एमसीक्यू सिर्फ एमसीक्यू प्रैक्टिस कर रहे हैं तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है जैसा कि जैसा एमसीक्यू मैं आपको बता रही हूँ ऐसा एग्ज़ाम के अंदर पूछा जाए। एग्ज़ाम के अंदर इसका थोड़ा सा ट्रिक चेंज करेंगे, एमसीक्यू के अंदर थोड़ी सी लैंग्वेज घुमा के आपसे पूछ लिया जाएगा तो आप उसका गलत आंसर दे दोगे। इसीलिए थ्योरेटिकल पोर्शन आपका मजबूत होना बेहद ज़रूरी है। थ्योरी प्लस एमसीक्यू दोनों करें। सिर्फ थ्योरी को पढ़ते पढ़ते रहोगे तो आपको ये समझ में नहीं आएगा, आप खुद का एनालिसिस नहीं कर पाओगे कि आपको क्या चीज़ समझ में आ रखी है और क्या नहीं। इसीलिए आप लोग थ्योरेटिकल पोर्शन को पढ़ें, उसके बाद उस टॉपिक के एमसीक्यू सॉल्व लगातार करें। एमसीक्यू प्रैक्टिस ही आपको एग्जाम के अंदर जल्दी सक्सेस करवाएगी, क्योंकि जिस दिन आपको एग्ज़ाम देना है उस दिन आपको थ्योरी को नहीं लिखना, आपको क्या करना है, एमसीक्यू के आंसर देने हैं। और जितने ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस रहेगी उतना ज़्यादा बेटर आप परफॉर्म कर पाएंगे एग्ज़ाम के अंदर। कई बार एग्ज़ाम की एंजाइटी से हम घबरा जाते हैं, इसीलिए हम जो है चीज़ों को सही आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। तो कुछ चीज़ें एग्ज़ाम के अंदर हर किसी के साथ गलत होती हैं, तो उन चीज़ों से घबराने की ज़रूरत नहीं है। अपने आप को मजबूत बनाएं, खुद पे भरोसा रखें और लगातार पढ़ाई करें। एक चीज़ आपको कॉमन सेंस वाली बात है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि अगर मैं NORCET का एमसीक्यू आपको सेशन के नाम से पढ़ा रही हूँ तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये एमसीक्यू सिर्फ NORCET के अंदर ही आते हैं, ऐसा नहीं है। Respiratory System यही रहेगा, चाहे एग्ज़ाम कोई सा भी होगा तो भी यही रहेगा। इसीलिए आपको लगातार पढ़ना है। आपके अगर आपने एक बार NORCET के हिसाब से पूरा सिलेबस कवर कर लिया तो उसके बाद में जितने भी नर्सिंग फील्ड के अंदर एग्ज़ाम होते हैं, रेलवे के, आरआरबी के और ईएसआईसी के, एसजीपीजी, सारे के सारे एग्ज़ाम इसी के अंदर इन्वॉल्व है। अगर आप एक बार NORCET का सिलेबस अच्छे से क्लियर कर लेते हैं तो उसके बाद में बाकी एग्ज़ाम को अच्छी रैंक के साथ में आप निकाल सकते हो। खुद पे इस चीज़ का भरोसा करें, कभी भी सिलेबस नर्सिंग का चेंज नहीं होता है। मेडिकल सर्जिकल के अंदर अगर कार्डियोवास्कुलर सिस्टम ये है तो यही रहेगा और सारे एग्जाम के अंदर यही रहेगा। अगर हम Respiratory System के एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हैं, सीओपीडी बीमारी ये है तो अगर आप डॉक्टर बनोगे तो सीओपीडी ये रहेगा। अगर आप नर्सिंग फील्ड का कोई एग्जाम दोगे तो सीओपीडी यही रहेगा। इसी को ढंग से समझना है, इस चीज़ को आपको समझना है। थोड़ा सा कॉमन सेंस रखें और एडल्ट लर्निंग पे फोकस करें और पढ़ाई को कंटिन्यू करें। तो आज का हमारा फर्स्ट एमसीक्यू आपके सामने है। What is the underlying rationale why a nurse assess the client with emphysema for the clinical indicator of hypoxia? मरीज किसका है? एम्फाइसीमा का है। और मरीज के अंदर क्लिनिकल इंडिकेटर क्या है? हाइपोक्सिया का। हाइपोक्सिया क्यों हो रहा है मरीज के अंदर, एम्फाइसीमा वाले मरीज के अंदर? तो आपको पता होना चाहिए कि एम्फाइसीमा बीमारी होती क्या है। एम्फाइसीमा के अंदर क्या होता है? डिस्ट्रक्शन हो जाता है किसका? Destruction of alveolar wall, destruction of, destruction of एल्वियोलार एल्वियोलार वॉल का क्या हो जाता है, डिस्ट्रक्शन हो जाता है इस बीमारी के अंदर। एम्फाइसेमा वाली बीमारी के अंदर क्या है, एल्वियोलाई का जो वॉल है उसका डिस्ट्रक्शन होता है, इसीलिए जो है गैसों का एक्सचेंज प्रॉपर नहीं होता है और ऐसी कंडीशन के अंदर ब्लड के अंदर सी ओ टू का लेवल बढ़ जाता है। तो आपको पूछा जा रहा है कि एम्फाइसेमा के अंदर हाइपोक्सिया का क्लिनिकल इंडिकेटर क्या है, किस वजह से हाइपोक्सिया मरीज के अंदर हो रहा है एम्फाइसेमा के अंदर। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है एम्फाइसेमा के अंदर प्लूरल इफ्यूजन हो जाता है। ऑप्शन बी के अंदर लिखा है कि ये क्या है, इन्फेक्टियस ऑब्स्ट्रक्शन होता है एयरवे का। ऑप्शन सी के अंदर लिखा है loss of aerating surface area. Option D के अंदर लिखा है रेस्पिरेटरी मसल्स पैरालिसिस। आप लोगों को इस लाइव सेशन को लगातार अटेंड करना, लगातार हर एमसीक्यू का साथ साथ में जवाब देते रहना है। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है, जो आपके समझ में आ रहा है आप जवाब वो देवें, उसके बाद में अगर उसका आंसर गलत भी होता है तो ये एमसीक्यू इन फ्यूचर आपके गलत नहीं होगा। इस चीज़ को समझना है और लगातार जवाब देना है। तो एम्फाइसीमा के अंदर क्या है, एल्वियोलर वॉल का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, तो उसके अंदर क्या है, एरेटिंग सरफेस एरिया कम हो जाएगा। क्या होगा, सरफेस एरिया कम हो जाएगा, यानी कि जहाँ पे गैसों का प्रॉपर एक्सचेंज लंग्स के अंदर कहाँ पे होता है, अपनी लंग्स की बेसिक यूनिट कौन है, फंक्शनल यूनिट कौन होती है, एल्वियोलाई होती है, और उसी के अंदर क्या होता है, गैसेस का एक्सचेंज होता है, उस वॉल का ही डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। इसका मतलब एल्वियोलाई सरफेस एरिया कम हो गया है, तो इसी को क्या बोला जाता है, अरेटिंग सरफेस एरिया बोला जाता है। तो एम्फाइसीमा के अंदर जो है एल्वियोलर सरफेस एरिया कम हो जाता है डिस्ट्रक्शन की वजह से, इसीलिए मरीज़ के अंदर क्या होता है, हाइपोक्सिया होता है, क्योंकि प्रॉपर गैस का एक्सचेंज नहीं हो रहा है। तो मरीज़ के अंदर क्या हो जाता है, हाइपोक्सिया होता है। तो इसका क्लिनिकल इंडिकेटर क्या है, loss of aerating surface area. Pleural effusion जो है ये अपनी प्लूरल कैविटी के अंदर फ्लूइड का कलेक्शन एक्सेस होना प्लूरल इफ्यूजन कहलाता है, ये एम्फाइसीमा के अंदर नहीं होता है। एम्फाइसीमा जो है इन्फेक्टियस ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है एयरवे का, ये क्या है, किसी इन्फेक्शन की वजह से एम्फाइसीमा क्रिएट हो सकता है, लेकिन ये ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट नहीं करता है, डायरेक्टली वॉल को ख़त्म कर देता है एल्वियोलाई की। रेस्पिरेटरी मसल्स का पैरालिसिस नहीं होता है। रेस्पिरेटरी मसल्स दो टाइप की होती हैं, एक तो होती है एसेसरी मसल जो अपनी रहती है इंटरकोस्टल स्पेस की जो मसल्स रहती है वो, और दूसरा सबसे बड़ी मेजर मसल्स रहती है डायफ्राम। तो डायफ्राम यहाँ पे पैरालाइज्ड नहीं होता है। डायफ्राम पैरालाइज्ड कब होगा, जब उसको जो नर्व सप्लाई होती है फ्रेनिक नर्व के द्वारा, अगर उस नर्व का डैमेज हो जाती है, फ्रेनिक नर्व डैमेज हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर डायफ्राम जो है रिलैक्स हो जाता है, उसका क्या है पैरालिसिस हो जाता है। बाकी कंडीशन में पैरालिसिस डायफ्राम नहीं होता है। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, A client is admitted to the intensive care unit, मरीज आईसीयू के अंदर एडमिट है विथ एक्यूट पल्मोनरी एडिमा, मरीज को क्या है पल्मोनरी एडिमा है, which rapidly acting intravenous diuretic should the nurse anticipate will be prescribed. मरीज जो है ये क्या है पल्मोनरी एडिमा का है और कहाँ पे एडमिट हुआ है, आईसीयू के अंदर एडमिट हुआ है। रैपिड एक्टिंग जो है फास्ट वर्क करने वाली कौन सी डायूरेटिक ड्रग है जो नर्स जो है एंटिसिपेट करेगी कि मरीज के अंदर ये डायूरेटिक दी जा सकती है रैपिड एक्टिंग वाली।
ऑप्शन ए के अंदर लिखा है लेसिक्स यानी कि फ्रूसेमाइड ड्रग, ऑप्शन बी के अंदर लिखा है क्लोरथायाजिड, ऑप्शन सी के अंदर लिखा है स्पाइरोनोलैक्टोन, ऑप्शन डी के अंदर लिखा है एसिटाजोलेमाइड। तो ये सारी के सारी ड्रग क्या है, डायूरेसिस करवाती है, लेकिन रैपिड एक्टिंग ड्रग कौन सी होती है, फ्रूसेमाइड। फ्रूसेमाइड कैसी ड्रग है, रैपिड एक्टिंग ड्रग है। सबसे बेस्ट डायूरेसिस करवाने वाली ड्रग कौन सी होती है, फ्रूसेमाइड होती है। और ये कैसी डायूरेटिक मानी जाती है, लूप डायूरेटिक। कैसी डायूरेटिक मानी जाती है, लूप डायूरेटिक। ये किस कैटेगरी की ड्रग है, जब आप फार्मेकोलॉजी पढ़ते हैं तो ये लूप डायूरेटिक ड्रग है लेसिक्स। और ये कहाँ पे काम करती है ऐसा भी एग्जाम के अंदर पूछा हुआ है, तो लूप ऑफ हेनले पे कहाँ पे करती है, लूप ऑफ हेनले जो अपना रहता है नेफ्रॉन का जो पार्ट है लूप ऑफ हेनले, उसके ऊपर वर्क करती हैं, उसमें भी असेंडिंग लूप ऑफ हेनले पे काम करती हैं और एक्सेस डायूरेसिस करवाती है। इसके अलावा एग्जाम के अंदर पूछा है लूप डायूरेटिक सबसे ज़्यादा एक्सक्रीशन किसका करती है यूरिन के साथ में, तो आपको जवाब देना है सोडियम और क्लोराइड का। किसका, सोडियम और क्लोराइड का सबसे ज़्यादा एक्सक्रीशन करवाती हैं loop diuretic drugs. Option B के अंदर लिखा है क्लोरथायाजिड, ये कैसी डायूरेटिक है, थायाजिड डायूरेटिक है। कैसी डायूरेटिक है, थायाजिड डायूरेटिक बोला जाता है। डायूरेटिक की तीन कैटेगरी रहती है, एक होती है ऑस्मोटिक डायूरेटिक, दूसरी रहती है थायाजिड डायूरेटिक और तीसरी रहती है लूप डायूरेटिक। ये तीनों कैटेगरी किसकी है, डायूरेटिक ड्रग्स की रहती है। इस डायूरेटिक ड्रग को एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग के साथ में भी पढ़ा जाता है। जब भी किसी मरीज के अंदर हाइपरटेंशन रहता है, ब्लड वेसल्स के अंदर प्रेशर ज़्यादा रहता है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर भी डायूरेटिक प्रिस्क्राइब किया जाता है। किसके साथ में, बीटा ब्लॉकर ड्रग के साथ में और कैल्शियम चैनल ब्लॉकर के साथ में दी जाती है। जब मरीज़ के अंदर क्या हो जाए, हाइपरटेंसिव क्राइसिस रहता है, तो ऐसे मरीजों के अंदर डायूरेसिस दिया जाता है। तो क्लोरोथायाजिड डायूरेटिक कैसी रहती है, थायाजिड डायूरेटिक रहती है। इसके अलावा ऑप्शन सी के अंदर लिखा है स्पेरोनोलैक्टोन डायूरेटिक, ये भी एक डायूरेटिक ड्रग है और ये ड्रग क्या करती है, के बाइंडर है। के बाइंडर यानी कि पोटेशियम बाइंडर है, पोटेशियम को बाइंड करती है और बाकी, बाकी को क्या करती हैं, एक्सक्रीट करवाती हैं। जब भी कोई मरीज़ हाइपोकैलेमी वाला रहता है, मरीज़ के अंदर फ्लूइड ओवरलोड है, प्लस उसके अंदर क्या है, रिफ्रैक्टिव हाइपोकैलेमिया है, तो ऐसे मरीजों के अंदर कभी भी लूप डायूरेटिक या थियाजिड डायूरेटिक नहीं दी जाती है। उन मरीजों को क्या दिया जाता है, स्पिरोनोलैक्टोन दी जाती है। ये ड्रग क्या करती है, पोटेशियम को बाइंड करती है और बाकी सारी चीज़ों का यूरिन के साथ एक्सक्रीशन करवाती है, तो इसको के बाइंडर के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन डी के अंदर एसिटाजोलेमाइड लिखा है, ये कैसी ड्रग है, ये ड्रग है anhydrase inhibitor drug, carbonic anhydrase inhibitor drug के नाम से जाना जाता है। और ये ड्रग ड्रग ऑफ चॉइस किसकी रहती है, हाइड्रोसिफेलस वाले जो बच्चे रहते हैं, है ना, जो हाइड्रोसिफेलस के मरीज रहते हैं, हाइड्रोसिफेलस, तो हाइड्रोसिफेलस वालों मरीजों के अंदर क्या दिया जाता है, एसिटाजोलेमाइड। एसिटाजोलेमाइड कैसी ड्रग है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर ड्रग के नाम से जाना जाता है और ये ड्रग ऑफ चॉइस कि, किसकी है, हाइड्रोसिफेलस वाले मरीजों की है। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, A nurse reposition client who is diagnosed with emphysema to facilitate breathing, which position facilitate maximum air exchange? मरीज़ क्या कर रही है, मरीज़ को जो है रीपोजिशन कर रही है नर्स, और मरीज़ किसके साथ डायग्नोसिस हुआ, एम्फाइसीमा वाला, यानी कि उसके एल्वियोलाई वॉल का डिस्ट्रक्शन हो रखा है। उसके अंदर ब्रीथिंग को बढ़िया फैसिलिटेट करने के लिए कौन सी पोजीशन ज़्यादा बेस्ट रहेगी जिसमें एयर एक्सचेंज सबसे ज़्यादा होता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। नॉर्मली अगर आपको पूछे रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर के अंदर कौन सी पोजीशन दी जाती है तो आपका जवाब क्या रहता है, सेमी फाउलर या हाई फाउलर पोजीशन दी जाती है। लेकिन ऐसी कंडीशन में जो बेस्ट एयर एक्सचेंज अगर आपको पूछा जा रहा है तो ऐसी कंडीशन में कौन सी पोजीशन देनी है ये आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए कह रहा है सुपाइन पोजीशन, तो सुपाइन पोजीशन कभी भी रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर वाले मरीजों के लिए बेस्ट नहीं हो सकती। ऑप्शन बी के अंदर लिखा है ऑर्थोपेनिक पोजीशन, यस ये इसका करेक्ट आंसर है। ऑर्थोपेनिक पोजीशन किसके अंदर दी जाती है, जो मरीज एम्फाइसीमा वाला है या सीओपीडी वाला है। ऐसे मरीजों के अंदर क्या है, गैसों का एक्सचेंज प्रॉपर नहीं हो रहा है, इसीलिए मरीज़ के ब्लड के अंदर क्या है, सी ओ टू का लेवल बढ़ रहा है। ऐसे मरीजों के अंदर जो ये जो ऑर्थोपेनिक पोजीशन है इसके अंदर क्या होता है, जैसे आप बेड पे बैठे हो और बेड के साइड में टर्न होके पाँव को क्या किया, डेंगलिंग लेग, यानी कि आपने पाँव को लटका के रखा है और दोनों हाथ से साइड में सपोर्ट रखा है और ऐसे झुक के बैठे हो, इस पोजीशन को अपन क्या बोलते हैं, ऑर्थोपेनिक पोजीशन बोलते हैं, जिसके अंदर लेग की क्या रहती है, डेंगलिंग रहती है, लेग को लटका के रखते हैं। और यहाँ से क्या होता है, जब आप बैठते हो, जब प्रॉपर ऐसी पोजीशन में ऑर्थोपेनिक पोजीशन में बैठते हो तो आपका क्या है, इन्फीरियर वेना केवा का भी कंप्रेशन होता है, क्योंकि आपकी फिमोरल यहाँ से जो वीनस रिटर्न आता है हार्ट की तरफ लोअर बॉडी का, तो वहाँ से क्या है फोल्ड होता है, तो वहाँ पे थोड़ा सा कंप्रेशन रहता है, तो उसका रिटर्न भी कम रहता है। तो मरीज़ के अंदर हाइपोक्सिया को प्रिवेंट करने के लिए अपन क्या करते हैं, डेंगलिंग लेग पे रखते हैं और साइड में सपोर्ट रख के मरीज़ ट्राइपॉड फैशन टाइप का पोजीशन में बैठता है, उस पोजीशन को अपन क्या बोलते हैं, ऑर्थोपेनिक पोजीशन बोलते हैं। ऐसी कंडीशन के अंदर गैस का एक्सचेंज, एयर का एक्सचेंज प्रॉपर होता है। लो फाउलर और सेमी फाउलर पोजीशन जो है रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर वाले मरीजों को दी जाती है, लेकिन ये क्या है, बेस्ट पोजीशन इस एम्फाइसेमा वाली कंडीशन में नहीं है। तो इसका आंसर क्या है, B, B is the correct answer. Next MCQ, After a laryngectomy, a client is concerned about improving the ability to communicate. What topic should the nurse include in teaching plan for the client? मरीज़ के अंदर क्या हुआ है, लेरिंजेक्टमी हुई है और ऐसे मरीजों के अंदर कम्युनिकेशन की एबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए आप कौन सा टॉपिक जो है टीचिंग प्लान के अंदर इंक्लूड करेंगे, ये आपसे पूछा जा रहा है। आफ्टर लेरिंजेक्टमी जब भी आप जो है आप, आपका जो वॉइस बॉक्स किसको बोला जाता है, लेरिंग्स को बोला जाता है। जब आप जो है वॉइस आपकी कैसे निकलती है, जब लंग से जो है गस ऑफ एयर आता है और किससे टकराता है, लेरिंग्स के साथ टकराता है, तो आपके वर्ड की क्या है, वाइब्रेशन बनता है, है ना, आपकी वर्डिंग बनती है, ये किससे बनती है, लेरिंग्स से बनती है। तो वॉइस बॉक्स किसको बोला जाता है, लेरिंग्स को। अगर आपने लेरिंजेक्टमी करके लेरिंग्स को निकाल लिया है तो अब ये मरीज़ बोल नहीं पाएगा। ऐसी कंडीशन के अंदर आप क्या क्रिएट करेंगे, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए लिखा है साइन लैंग्वेज, ऑप्शन बी के अंदर लिखा है बॉडी लैंग्वेज, ऑप्शन सी के अंदर लिखा है इसोफेजियल स्पीच, और ऑप्शन डी के अंदर लिखा है कंप्यूटर जनरेट स्पीच। तो कंप्यूटर जनरेट स्पीच किसी टाइप का स्पीच नहीं रहता है। साइन लैंग्वेज किसके अंदर यूज़ की जाती है? जो मरीज़ कैसे रहते हैं? डेफनेस वाले। जो मरीज़ कैसे रहते हैं? डेफनेस वाले, जो मरीज़ सुनते नहीं हैं, ऐसे मरीजों के अंदर साइन लैंग्वेज यूज़ की जाती है, क्योंकि आप उस मरीज़ को कुछ भी बोल के सुनाओगे तो उस मरीज़ को सुनाई नहीं देगा, लेकिन अगर आपने किसी तरह का सिंबल दिखाया तो वो मरीज़ समझ जाएगा कि आप क्या कहना चाहते हो। तो साइन लैंग्वेज कौन से मरीजों के अंदर यूज़ की जाती है? जो मरीज़ हियरिंग लॉस वाले रहते हैं उनके अंदर। बॉडी लैंग्वेज जो है, जो मरीज़ लैरिंजेक्टमी वाले हैं इनके लिए बेस्ट नहीं है। आपको क्या करना है? इसोफेजियल स्पीच। तो ये एक क्या होता है, इलेक्ट्रो इसोफेजियल टाइप का एक पाउच क्रिएट किया जाता है आपके लैरिंग्स, लैरिंजियल एरिया के अंदर, और वहाँ पे आप थोड़ा बहुत वॉइस प्रोडक्शन कर सकते हो। तो ये एक टेक्निक रहती है, मरीजों के अंदर एक ऑपरेशन रहता है इसोफेजियल स्पीच के लिए, है ना। इसोफेगस और फेरिंग्स के बीच में एक पाउच क्रिएट करके थोड़ा सा जो उसके अंदर प्रॉपर वॉइस नहीं आती है, लेकिन थोड़ा बहुत वॉइस क्रिएट कर सकता है मरीज़। इसके लिए डॉक्टर ऑपरेशन करता है, इलेक्ट्रो ऑपरेशन होता है एक। उसके अंदर फेरिंग्स और इसोफेगस के बीच में एक पाउच क्रिएट किया जाता है जिससे थोड़ी बहुत वॉइस प्रोडक्शन हो सकती है। तो जिन मरीजों के अंदर लैरिंजेक्टमी हुई है उन मरीजों के लिए इसोफेजियल स्पीच वाले जो ऑपरेशन सर्जरी है उसको आप क्या करोगे, एंटिसिपेट करोगे। ये आपके टीचिंग प्लान के अंदर इंक्लूड होना चाहिए। तो इसका आंसर क्या है? C, C is the correct answer. How should the nurse, ये क्या है, नर्स लिखा हुआ है, नर्स नहीं है, ये क्या है, नर्स है। हम, हम लोग क्या है, नर्स है। How should the nurse monitor the monitor for the complication of subcutaneous emphysema after the insertion of chest tube. मरीज के अंदर आपने क्या किया, आईसीडी इंसर्ट किया है, इंटरकोस्टल ड्रेनेज सिस्टम को जो है इंसर्ट किया है, और उसके बाद में मरीज़ को सबक्यूटेनियस एम्फाइसीमा हो सकता है, ये आप कैसे असेस करेंगे ऐसे कॉम्प्लिकेशन को। आईसीडी के साथ में कॉम्प्लिकेशन क्या रहता है, आईसीडी का कॉम्प्लिकेशन क्या होता है, <coughs> सबक्यूटेनियस एम्फाइसीमा आईसीडी का कॉम्प्लिकेशन होता है। और ये सबक्यूटेनियस एम्फाइसीमा क्या होता है, जब एल्वियोलर वॉल का डिस्ट्रक्शन होता है तो air outside the under the skin आती है, और जब अंडर स्किन एयर कलेक्ट होती है तो मरीज़ के अंदर क्या फाइंडिंग देखने को मिलेगी, ये आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है palpate around the tube insertion site for the crepitus. Option B के अंदर लिखा है auscultate the breath sound for the crackle and rhonchi. Option C के अंदर लिखा है observe the client for presence of barrel shape chest. Option D के अंदर लिखा है compare the length of inspiration with the length of expiration. तो इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन लेंथ को कंपेयर नहीं करना है एम्फाइसीमा के अंदर। बैरल चेस्ट कौन से मरीजों के अंदर देखा जाता है, जो मरीज किसके होते हैं, सीओपीडी वाले मरीजों के अंदर बैरल चेस्ट देखने को मिलता है। ऑप्शन बी के अंदर लिखा है क्रैकल साउंड, तो क्रैकल साउंड किसके अंदर देखने को मिलती है, पल्मोनरी एम्बो, पल्मोनरी इडीमा वाले मरीजों के अंदर क्रैकल साउंड आती है लंग्स के अंदर से। और जो मरीज सबक्यूटेनियस एम्फाइसीमा वाला है उन मरीजों के अंदर क्या है, सर्जिकल साइट के आसपास स्किन के अंदर अगर एयर कलेक्ट हो रखी है तो वहाँ पे क्या है, क्रिपिटस दिखेगा जब आप उस उस स्किन को पाल्पेट करेंगे। सर्जिकल साइट से जब साइड के आसपास जब स्किन के अंदर एयर कलेक्ट होती है, एल्वियोलाई वॉल का डिस्ट्रक्शन होने के बाद में एयर स्किन के अंदर आ जाती है, तो अपन जब अपन वहाँ पाल्पेट करते हैं तो क्रिपिटस का साउंड आता है। क्रिपिटस का साउंड कैसा होता है? आपके जो बाल होते हैं, आपके हेयर जो है, उनको आप कान के पास ला करके ऐसे खींचते हैं तो कैसी आवाज़ आती है, उस आवाज़ को अपन क्या बोलते हैं? क्रिपिटस वॉइस बोलते हैं। और ये क्रिपिटस कहाँ पे दिखता है अपने को? सब क्यूटेनियस एम्फाइसीमा का क्लासिकल साइन होता है क्रिपिटस, है ना। अंडर स्किन जब एयर आती है तो क्रिपिटस क्या है? सब क्यूटेनियस एम्फाइसीमा का क्लिनिकल फाइंडिंग का क्लासिकल साइन होता है। और यही हम देखेंगे अगर मरीज़ के अंदर आईसीडी की वजह से सब क्यूटेनियस एम्फाइसीमा हुआ तो उस मरीज़ के अंदर क्रिपिटस दिखाई देगा, क्रिपिटस सुनाई देता है स्किन के अंदर जब अपना पाल्पेट करोगे तब। तो इसका आंसर क्या है? A A is the correct answer. Next MCQ अपना, During the first 36 hours after the insertion of chest tube, when assessing the function of three chamber closed uh, chest drainage system, the nurse identify the water in the underwater seal tube. Water seal tube is not fluctuating. What initial action should the nurse take? ये क्या है, इतनी बड़ी लैंग्वेज घुमाई है, लेकिन आपको इसके अंदर मैं तीन चीज़ आप समझा दूंगी कि इसके अंदर क्या एमसीक्यू बनते हैं आईसीडी वाले मरीजों के अंदर। जिस मरीज़ के अंदर आईसीडी लगी है और वहाँ पे नर्सिंग इंटरवेंशन क्या रहेगा किन किन कंडीशन के अंदर, वो चीज़ आपको परमानेंट याद रखनी है। और ये एग्जाम के अंदर जब भी आईसीडी का नाम आता है या तो उसकी इमेज आपको पूछी जाएगी कि ये क्या है, तो आपको जवाब देना है कि ये इंटरकोस्टल ड्रेनेज सिस्टम है या वाटर सील ड्रेनेज सिस्टम के नाम से इसको जाना जाता है। उसके अलावा अगर उससे अगर एमसीक्यू कुछ और बनता है तो उसके अंदर आपको पूछेगा ये ट्रीटमेंट किसका है, तो ये ट्रीटमेंट है हीमोथोरेक्स, पायोथोरेक्स और जो है पायोथोरेक्स का, हीमोथोरेक्स का ट्रीटमेंट रहता है आईसीडी। इसके अलावा आपको इसके अंदर कुछ जो है इसकी जो ट्यूबिंग का जो कॉलन मूवमेंट रहता है वहाँ से एमसीक्यू कई बार एग्जाम के अंदर रहता है। ऐसे बड़ी सी लैंग्वेज घुमा के आती है कि एक मरीज इमरजेंसी डिपार्टमेंट में आया, उसको सडन चेस्ट ट्रॉमा की वजह से न्यूमोथोरेक्स हो गया और इमरजेंसी डिपार्टमेंट के अंदर डॉक्टर ने आईसीडी इंसर्ट कर दिया। अब मरीज आपके पास आईसीयू के अंदर एडमिट हुआ है और उसका जब आईसीडी के अंदर आप कॉलन मूवमेंट देख रहे हो तो वो एब्सेंट है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर आप क्या करेंगे। तो ये तो इतनी बड़ी लैंग्वेज थी, बट इसका लॉजिक एक सिंपल चाहे उसने पूछा कि कॉलन मूवमेंट अगर एब्सेंट है तो आप क्या करेंगे। तो इसके अंदर भी आपको यही पूछा है कि three chamber close drainage system लगा हुआ है, मरीज को जो है थर्टी सिक्स आवर पहले लगे, ये सब बनाने की बातें हैं और इसी से आप कंफ्यूज होते हैं, इसी से आप डरते हो कि इतना बड़ा एमसीक्यू है इसका जवाब क्या देंगे। तो थर्टी सिक्स आवर पहले डालिए या दो घंटे पहले डालिए, उस चीज़ पे आपको फोकस नहीं करना है। आपको पूछा जा रहा है कि मरीज़ के अंदर वाटर सील ड्रेनेज सिस्टम लगा हुआ है और उसके अंदर क्या है, उस ट्यूब के अंडर वाटर ट्यूब के अंदर क्या है, not fluctuating, उस कॉलम के अंदर कुछ भी मूवमेंट नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या एक्शन लेंगे। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है take the client vital sign, ऐसी कंडीशन में आप मरीज़ के वाइटल साइन असेस करेंगे। ऑप्शन बी के अंदर लिखा है inform the health care provider, आप जो है हेल्थ केयर प्रोवाइडर को बता देंगे कि इसके अंदर फ्लक्चुएशन नहीं है, कोई कॉलन मूवमेंट नहीं है। ऑप्शन सी के अंदर लिखा turn the client to the unaffected side, जिस साइड आईसीडी डला है दूसरी साइड आप क्या कर दोगे, इसको टर्न करोगे तो उसके अंदर कॉलन मूवमेंट आ जाएगा, ऐसा नहीं है। ऑप्शन डी के अंदर लिखा है check the tube to ensure the it is not kinked, ये इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है कि अगर कॉलन मूवमेंट आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो ऐसी कंडीशन तभी हो सकती है। इसके अंदर सिर्फ दो ही कंडीशन में कॉलन मूवमेंट एब्सेंट हो सकते हैं। या तो आपने जैसे न्यूमोथोरेक्स हुआ और मरीज़ के अंदर आईसीडी डाला और वो सारी एयर बाहर एक्सपेल आउट हो गई है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर अब कॉलन मूवमेंट नहीं आएगा, तो ये मरीज़ के लिए एक बेस्ट रिजल्ट हो सकता है। दूसरी चीज़ इसके अंदर कॉलन मूवमेंट एब्सेंट क्यों होंगे, या तो उसके अंदर ट्यूब का किंक हो गई है, ट्यूब के अंदर कोई नोट आ गई है, मरीज़ के अंदर कहीं प्रेस हो गई है, या उसके अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ गया है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर किंक्ड हो जाती हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहले ट्यूब को चेक करना है कहीं किंक नहीं है। उसके बाद आपको क्या करना है, इस हेल्थ केयर प्रोवाइडर को बताना है कि मैंने इस ट्यूब को चेक कर लिया, किसी तरह का कोई किंक इसके अंदर नहीं है, कोई नोट इसके अंदर नहीं है, लेकिन फिर भी इसके अंदर कॉलन मूवमेंट नहीं है। तो उसके बाद में डॉक्टर इसका एक्सरे करके देखेगा, इसका एयर या तो सारा रिमूव हो गया या इसके अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन है तो इसका री इंसर्जन किया जाएगा। इस ऑब्स्ट्रक्शन को निकालने के बाद में कई बार इसको फ्लश भी किया जाता है आईसीडी को, लेकिन बहुत बार इसको फ्लश करना ज़्यादा मरीज़ के लिए हार्मफुल हो जाता है, क्योंकि इन्फेक्शन जो ट्यूबिंग के अंदर है वो अंदर चला जाएगा लंग्स के अंदर। तो ये चीज़ रहती है। ये बात का काम डॉक्टर करेगा, लेकिन आपको क्या करना है, सबसे पहले इस ट्यूब को चेक करना है, अगर कॉलन मूवमेंट नहीं है तो। आपको मैं इसके साथ में दो तीन चीज़ें बता देती हूँ। इसके अंदर तीन फाइंडिंग रहती है। एक तो होती है इंटरमीडिएट कॉलन मूवमेंट, एक होता है इसके अंदर intermittent, intermittent colon movement, intermittent colon movement आ रहा है, या इसके अंदर क्या है कॉलन मूवमेंट क्या है एब्सेंट है, कोई फ्लक्चुएशन नहीं है, या इसके अंदर क्या है कंटिन्यूस बबलिंग आ रही है। क्या आ रही है, कंटिन्यूस, कंटिन्यूस बबल्स आ रहे हैं। तो आप ऐसी ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है और ये क्या फाइंडिंग, अगर इंटरमीडिएट कॉलन मूवमेंट हो रहा है आईसीडी को, आईसीडी के अंदर, तो ये कंडीशन क्या है नॉर्मल है, ये कंडीशन क्या है नॉर्मल है। अगर इसके अंदर एब्सेंट है तो अभी मैंने आपको बताया इसके साथ दो ही कंडीशन हो सकती है, या तो आपने जिस पर्पज़ से जो आईसीडी डाला है वो पर्पज़ आपका कंप्लीट हो गया, जिस एयर को आप बाहर निकालना चाह रहे थे वो कंप्लीट निकल गई, इसलिए इसके अंदर कॉलन मूवमेंट नहीं है, या फिर उसके अंदर कोई नोट आ गई है, ट्यूबिंग के अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ गया है, उस वजह से कॉलन मूवमेंट एब्सेंट हो गए। तो ये चीज़ के अंदर आपको सबसे पहले क्या करना है, ट्यूब को चेक करना है और उसके बाद में डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। कंटिन्यूस बबल्स आ रहा है, इसका मतलब आपके आईसीडी के अंदर कोई लीकेज है, क्या है उस आईसीडी के अंदर कोई लीकेज है, तो आपको उसके लिए भी क्या करना है, ट्यूब को चेक करना है, कहीं लीकेज है तो उसके बाद में आपको डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। ये तीनों चीज़ें आपको आईसीडी के अंदर बहुत बार लैंग्वेज घुमा के पूछी जाती है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। या तो आपको इसका फ़ोटो पूछा जाएगा या आपको इस तीनों, तीनों में से कोई एक लैंग्वेज डाल के आपको पूछा जाएगा कि इंटरमीडिएट उसके अंदर बबल्स आ रहे हैं तो आप क्या करेंगे। तो ये नॉर्मल फाइंडिंग है, इसके अंदर कुछ नहीं करेंगे। अगर उसके अंदर कॉलन मूवमेंट एब्सेंट है, आपको ट्यूब चेक करनी है, उसके बाद डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। कंटिन्यूस बबल्स आ रहा है, इसका मतलब आपका सिस्टम कहीं लीक हो रहा है, तो उस सिस्टम को चेक करना और उसके बाद डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। इसके अलावा एक और चीज़ इसके अंदर पूछी जाती है कि एक मरीज़ के अंदर क्या है, आईसीडी डला हुआ है और सडन वो डिस्क्लोज हो गया है वहाँ से, तो अब आप क्या करेंगे? तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको उसके लिए आपकी बेड साइड जिस मरीज़ को जो है आईसीडी डला है उसके लिए एक स्टेराइल बोतल रखनी है जिसके अंदर वाटर होना चाहिए स्टेराइल। आपको क्या करना है, उस ट्यूब की टिप को उस वाटर के अंदर डालना और टाइट ड्रेसिंग गॉज ड्रेसिंग करनी है मरीज़ जहाँ पे सर्जिकल साइट थी, जहाँ से वो कैथेटर डिस्क्लोज हुआ वहाँ पे आपको क्या करना है, टाइट एयर टाइट ड्रेसिंग करनी है जिससे उसके अंदर कोई और न्यूमोथोरेक्स क्रिएट नहीं हो जाए और बाहर की एयर अंदर नहीं चली जाए, तो वो चीज़ करनी है। और उससे भी पहले आपको क्या करना है, उस ट्यूब के टिप को क्या है स्टेराइल वाटर वाली बोतल के अंदर डालना है और उसके बाद आपको उस पर टाइट ड्रेसिंग करनी है, फिर डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। ये दो तीन चीज़ें इसके साथ में ध्यान रखनी है। आईसीडी के अंदर सिर्फ तीन चार सवाल बनते हैं और यही सवाल बनते हैं, यहाँ से आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। और जो लोग हॉस्पिटल के अंदर काम कर रहे हैं आईसीयू के अंदर, उन लोगों को इसका जो है पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि उनका ये डेली काम होता है। Next MCQ, The nurse should refer a client to the pulmonary clinic for the suspected tuberculosis based on clinical indicator report during the initial clinic uh, client interview. Select all that apply. एक मरीज़ क्या है जिसके अंदर नर्स ने सस्पेक्ट किया है उसको क्या है ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है और उसने पल्मोनरी क्लिनिक पे पूछा है, भेजा है, तो वहाँ पे क्लिनिकल इंडिकेटर सबसे पहले उसको इंटरव्यू के अंदर क्या पूछेगा, जो है ट्यूबरक्लोसिस की बेसिक फाइंडिंग क्या रहती है, यही आपको सिलेक्ट करनी है इसके अंदर, सिलेक्ट ऑल दैट अप्लाई वाले एमसीक्यू के अंदर कि ट्यूबरक्लोसिस वाले मरीजों के अंदर वॉमिटिंग होती है, चेस्ट पेन होता है, हेमेप्टाइसिस होता है, नाइट स्वेट होता है या बाइलेटरल क्रैकल साउंड आते हैं। तो सबसे पहले आपको इसको बाहर ऑप्शन को बाहर करना है जो इसके अंदर नहीं होते हैं। ट्यूबरक्लोसिस वाली बीमारी के अंदर जो सिम्टम नहीं आते हैं उनको आपको बाहर करना है। तो वॉमिटिंग ट्यूबरक्लोसिस वाले मरीजों के अंदर नहीं होती है। चेस्ट पेन कौन से मरीजों को होते हैं, जो मरीज़ क्या होते हैं एमआई वाले, हार्ट अटैक वाले जो मरीज़ रहते हैं उनके अंदर कंप्लेन किसकी रहती है, एंजाइना और एमआई के अंदर चेस्ट पेन की कंप्लेन रहती है, तो ये ट्यूबरक्लोसिस का साइन नहीं है। इसके अलावा ऑप्शन डी के अंदर लिखा है बाइलेटरल क्रैकल साउंड, तो ये किसके अंदर रहता है, पल्मोनरी इडीमा वाले मरीजों के अंदर क्रैकल साउंड आती है, ये ट्यूबरक्लोसिस का साइन नहीं है। हेमेप्टाइसिस जो है ट्यूबरक्लोसिस के अंदर होता है, नाइट स्वेट होता है। इसके अलावा इसका जो बेस्ट साइन रहता है वो क्या है, वेट लॉस। लास्ट कुछ हफ्तों के अंदर उसका वेट लॉस हुआ है, तो ये क्या है, इंडिकेट करता है कि मरीज़ के अंदर क्या हो सकता है, ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है। हेमेप्टाइसिस का मतलब होता है आपके स्पुटम के साथ में ब्लड आना है ना, स्पुटम के अंदर स्पुटम के अंदर अगर ब्लड आ रहा है तो उस कंडीशन को अपन हिमेप्टाइसिस बोलते हैं। एक वर्ड होता है हिमेटेमेसिस, अगर आपकी वॉमिटिंग के साथ में ब्लड आ रहा है तो वो कंडीशन क्या होती है, हेमेटेमेसिस होता है। नाइट स्वेट का मतलब होता है मरीज जब रात को सोता है उसको बहुत ज़्यादा पसीना आता है, स्वेटिंग होती है, तो उसको बोलते हैं नाइट स्वेट। ये ट्यूबरक्लोसिस की फाइंडिंग होती है। तो इसका आंसर क्या है, सी और डी। इसका आंसर क्या है, सी और डी। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, A nurse is caring for a group of client on a medical surgical unit. Which client has the highest risk of pulmonary embolism? कौन से मरीज के अंदर हाईएस्ट रिस्क है कि मरीज के अंदर पल्मोनरी एम्बोलस हो सकता है, पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो सकता है। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है एक मरीज obese client with the leg trauma, मरीज एक ओबेसिटी वाला है और उसके लेग के अंदर ट्रॉमा हुआ है। ऑप्शन बी के अंदर लिखा है pregnant client with acute asthma, मरीज क्या है प्रेगनेंसी वाला है और उसको एक्यूट अस्थमा वाली प्रॉब्लम है। ऑप्शन सी के अंदर लिखा है क्लाइंट विद डायबिटीज़, जिस मरीज़ को डायबिटीज़ है। ऑप्शन डी के अंदर लिखा है client with pneumonia who has immunodeficient, मरीज़ को निमोनिया भी है और वो कैसा है इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज मरीज है। तो मरीज़ को निमोनिया होना और उसका इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज होना पल्मोनरी इडीमा कोज नहीं करता है। पल्मोनरी इडीमा जो पल्मोनरी एम्बोलस है, सॉरी पल्मोनरी एम्बोलस जो है ये कब होता है, जब मरीज़ के अंदर डीप वेन थ्रोम्बोसिस होता है, जो मरीज़ लॉन्ग टर्म से बेड रिडन पे रहते हैं, ऐसे मरीजों के अंदर जो है वीनस रिटर्न प्रॉपर नहीं होता है और उनकी जो डीप वेन होती है वहाँ पे क्लॉट फॉर्मेशन हो जाता है। अब वो क्लॉट अब अगर वहाँ से मोबाइल हो गया तो वो जाकर के कहाँ पे फंस जाएगा, लंग्स के अंदर, उसी को अपन क्या बोलते हैं पल्मोनरी एम्बोलस बोला जाता है या पल्मोनरी एम्बोलस बोला जाता है। ऐसी कंडीशन कब रहेगी जब मरीज़ के अंदर क्या है, एक तो मरीज़ ओबेसिटी वाला है, दूसरा उसको लेग के अंदर ट्रॉमा हुआ है, तो अब ये चल फिर नहीं सकता, तो ऐसी कंडीशन के अंदर मरीज़ के अंदर क्या है, लेग के अंदर क्या है क्लॉट बनेगा और वो क्लॉट कहाँ जाके फंस जाएगा, लंग्स के अंदर, और वो कंडीशन क्या क्रिएट कर सकती है पल्मोनरी एम्बुलेंस वाली। जो मरीज़ बेड रिडन रहते हैं उन मरीजों के अंदर अपन डीवीटी मशीन से क्या करते हैं, डीवीटी पंप लगाते हैं। क्या लगाते हैं, डीवीटी पंप। ये क्या है, प्रिवेंशन है, ये इसका ट्रीटमेंट नहीं है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। पल्मोनरी एम्बोलिज्म का या आपके मरीज़ के अंदर डीप वेन थ्रोम्बोसिस हो गया है, अगर मरीज़ के अंदर डीप वेन थ्रोम्बोसिस हो गया है तो ये डीवीटी पंप अभी इसका इलाज नहीं है। जिस मरीज़ के अंदर डीवीटी हो चुका है उसके अंदर डीवीटी पंप नहीं लगाते हैं, लेकिन जो मरीज़ लॉन्ग टर्म से आईसीयू के अंदर है और बेड रिडन है, ऐसे मरीजों के अंदर डीवीटी को प्रिवेंट करने के लिए आप क्या लगाते हैं, डीवीटी मशीन से डीवीटी पंप लगाते हैं। उसके अंदर क्या है, लेग की एक्सरसाइज कंटिन्यू रहती है, उसके अंदर जो उसका जो स्लीव आती है डीवीटी की वो लगा करके मशीन को कनेक्ट करते हैं, तो मशीन उसके अंदर एक बार इस लेग के अंदर हवा भरती है, दूसरी दूसरे वाले में दूसरी वाली स्लीव के अंदर हवा भरती है। ऐसे क्या है उसकी काफ मसल्स की लगातार एक्सरसाइज होती रहती है। तो ये डीवीटी को प्रिवेंट करने का तरीका है। अगर मरीज़ को डीवीटी हो गया है और उसके बाद में डीवीटी पंप आपको कभी भी नहीं लगाना है, ऐसा एग्जाम के अंदर कई बार पूछा जाता है और आपको एमसीक्यू को ढंग से पढ़ना है। डीवीटी अगर नहीं हुआ है तो डीवीटी पंप आप किसको लगाते हो, तो जो मरीज़ लॉन्ग टर्म बेड रिडन रहते हैं उसके अंदर डीप वेन थ्रोम्बोसिस वाली बीमारी नहीं हो उसको प्रिवेंट करने के लिए लगाते हैं, कभी भी ये इसका ट्रीटमेंट नहीं होता है। तो ये मरीज जो ओबेज हैं जिसके अंदर लेग के अंदर ट्रॉमा हुआ है उसके अंदर चांसेस है कि उसको क्या हो सकता है, पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो सकता है। प्रेग्नेंट क्लाइंट एक्यूट अस्थमा कभी भी कोज नहीं कर सकता, डायबिटीज़ भी इसका कारण नहीं है और मरीज़ का निमोनिया और इम्यूनोडेफिशिएंट होना भी डीवीटी का कोज नहीं होता है। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, A nurse is administering oxygen to a client with chest pain who is restless. What method of oxygen administration will most likely prevent a further increase the client anxiety level? मरीज को क्या है, एक मरीज जो है रेस्टलेसनेस हो रहा है, उसको चेस्ट पेन हो रहा है, और आप क्या कर रहे हो, उसके अंदर ऑक्सीजन एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हो। कौन सा मेथड आप यूज़ करेंगे इस, इस मरीज़ की एंजाइटी को कम करने के लिए, कौन सा मेथड यूज़ करेंगे जो मरीज़ के लिए कंफर्टेबल है, मरीज़ को उसके अंदर एंजाइटी नहीं होती है, कौन सा ऑक्सीजन मेथड यूज़ करेंगे, ये आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है कैनुला, ये क्या है, कैनुला आई, आईवी कैनुला नहीं, ये कौन सा कैनुला है, नेजल कैनुला, ये कौन सा कैनुला है, nasal cannula. Nasal cannula use करेंगे या नेजल कैथेटर यूज़ करेंगे, वेंचुरी मास्क यूज़ करेंगे या रीब्रीथर मास्क यूज़ करेंगे। एक होता है नॉन रीब्रीथर मास्क और एक होता है रीब्रीथर मास्क। ये दोनों मास्क दिखने में बिल्कुल एक जैसे होते हैं, इसके अंदर सिर्फ पोर्ट का चेंजेस रहता है। जब भी मैं फंडामेंटल के अंदर आपको समझाऊंगी तो ये सारे इमेजेस आपके साथ मैं डिस्कस करूंगी, जो ऑक्सीजन देने के जितने भी मेथड रहते हैं वो सारे इमेज आपको दिखाऊंगी। और उसके अंदर थोड़ा सा डिफरेंस रहता है। ये एग्जाम के अंदर जब भी पूछा जाता है तो इसको बहुत ही बारीकी से आइडेंटिफाई करना है कि ये नॉन रीब्रीथर मास्क है या रीब्रीथर मास्क है। वेंचुरी मास्क के अंदर क्या है, एक फेस मास्क लगता है, उसके नीचे जो कनेक्टर होते हैं उसके क्या होते हैं, अलग अलग कलर कोड रहते हैं। ये पूरा सेट रहता है वेंचुरी मास्क का और इसकी कलर कोडिंग रहती है, कौन से कलर से कितने परसेंटेज ऑक्सीजन दी जा सकती है। अगर आप हॉस्पिटल सेटअप के अंदर काम करते हो तो वहाँ पे तो क्या रहता है, पूरा जो वेंचुरी मास्क का सेट रहता है उसके हर कलर कोड के ऊपर लिखा रहता है कि इस कलर से इतने परसेंटेज ऑक्सीजन दी जा सकती है, तो ये उसके ऊपर मेंशन रहता है, तो वहाँ तो आपको प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन जब आप एग्जाम के अंदर आपके सामने वेंचुरी मास्क का फोटो आता है, मान लो वो ग्रीन कलर का वेंचुरी मास्क का फोटो दे दिया और आपको बोला कि ये जो है वेंचुरी मास्क का कौन सा ये कलर कोड कितने परसेंटेज ऑक्सीजन देता है, तो वहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। तो फंडामेंटल के अंदर कुछ ट्यूबिंग की साइजेस रहती हैं, इसके अलावा कुछ कलर कोड रहते हैं, कुछ ऑक्सीजन मेथड रहते हैं, कुछ और प्रोसीजर भी रहते हैं। वो सारी चीज़ों को आपको बारीकी से पढ़ना है, एग्जाम के नियर बहुत अच्छे से रिवाइज करके जाना है, क्योंकि ये चीज़ें बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछी जाती है। तो जब हम फंडामेंटल वाला टॉपिक डिस्कस करेंगे उसके अंदर मैं आपको वेंचुरी मास्क के कलर कोड और कितने परसेंटेज कौन सा कितनी कंसंट्रेशन के साथ में ऑक्सीजन देता है वो भी आपको डिटेल डिस्कशन में बताऊंगी। तो मरीज़ के जिस, जिस भी मेथड के अंदर मरीज़ का फेस कवर हो रहा है उसके अंदर मरीज़ ज़्यादा सफोकेट होता है, मरीज़ को ज़्यादा एंजाइटी होती है। तो नेजल कैनुला के अंदर क्या है, एक छोटी सी प्रॉब होती है जो नाक के अंदर लगती है और उसको ईयर के आगे से लगाकर या नेक के नीचे फिक्स किया जाता है। तो ये क्या है, लेस एंजाइटी कोज करने वाला मेथड है। तो आप मरीज़ की एंजाइटी को कम करने के लिए कौन सा मेथड यूज़ करेंगे, नेजल कैनुला को यूज़ करेंगे। तो इसका आंसर क्या है, A is the correct answer. जब आप वेंचुरी मास्क या नॉन रीब्रीथर मास्क लगाते हो तो ये नॉन रीब्रीथर मास्क में एक तो आगे मास्क रहता है, पीछे एक बैग रहता है, तो इससे मरीज़ को बहुत घबराहट होती है कि जैसे मेरा फेस पूरा कवर हो गया।
एक और एमसीक्यू अगर एग्जाम के अंदर ऐसा पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा कौन से मेथड के अंदर मरीज़ को ज़्यादा सफोकेटेड और एंजाइटी फील होती है, तो आपको जवाब देना है एनआईवी मास्क के अंदर। किसके अंदर? एनआईवी मास्क के अंदर। क्योंकि एनआईवी मास्क जो होता है वो क्या करता है, फेस को बहुत टाइटली कवर करना होता है अपने को उसके अंदर। जब अपने जो है nasal cannula, venturi mask, rebreather mask, non rebreather mask, ये सारे मेथड फेल हो जाए, इसके अंदर मरीज़ की एस जो है मेंटेन नहीं हो रही है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन में अपना लास्ट मेथड अपने पास रहता है एनआईवी मास्क या बाईपेप मास्क। ऐसे के अंदर अपन क्या करते हैं, मरीज़ के अंदर क्या करते हैं, उसकी सी ओ टू को रिडक्शन करने के लिए प्रेशर वेंटिलेट करते हैं, है ना। तो एनआईवी मास्क टाइटली मुंह को कवर करता है और उसके बाद में उस ट्यूबिंग को अपन कनेक्ट किससे करते हैं, वेंटिलेटर से, और वेंटिलेटर वहाँ से प्रेशर जनरेट करता है, तो उससे मरीज़ को बहुत ज़्यादा हेडेक, एंजाइटी और सफोकेशन फील होता है। तो अगर एग्जाम के अंदर आपको पूछा जाए कौन से मेथड में सबसे ज़्यादा मरीज़ को एंजाइटी और सफोकेशन लगता है, तो आपको जवाब देना है एनआईवी मास्क के अंदर। और सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल कौन रहता है, तो नेजल कैनुला जो है सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल है ऑक्सीजन का मेथड मरीज़ के लिए। तो इसका आंसर क्या है, A is the correct answer. आज के लिए इतना ही, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। हर एमसीक्यू के साथ में डिटेल डिस्कशन इस तरीके से आपको एनक्लेस जो है इसके रैशनली समझाए जा रहे हैं, इसलिए आपको वक्त लग रहा है, हर चीज़ के अंदर वक्त लग रहा है, आप उसको ध्यान नहीं दें। आप ये सीखें कि हमने आज क्या नया सीखा है, इस चीज़ को फोकस करें। आपको ऐसा लगता है कि मैंने सुबह से आज के दिन में पूरा एक ही दिन में Respiratory System पढ़ लिया, तो वो ज़्यादा इफेक्टिव स्टडी नहीं है। आपने अगर थोड़ा भी पढ़ा है लेकिन उसका आउटकम बहुत अच्छा आ रहा है, आपको वो चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आ गई है, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा एग्जाम के लिए आपको। हो सकता है हैज इट इज ऐसे के ऐसे एमसीक्यू आपको नहीं दिखाया जाए, लेकिन इसके आसपास की चीज़ें अगर आपने सुन रखी है, आपने पढ़ रखी है, आपको लॉजिक पता है, तो कुछ भी पूछा जाएगा तो आप उसका जवाब आसानी से दे सकते हैं। आप लोगों को इस वीडियो लेक्चर से कुछ नया सीखने को मिलता है तो आप इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर सकें। NORCET तक हम इस N clex series को कंटिन्यू करेंगे। इसके अलावा कुछ और टॉपिक भी इंपॉर्टेंट रहते हैं NORCET के लिए, वो भी मैं आपके साथ में वीडियो अपलोड कर दूंगी इस यूट्यूब चैनल पे। आप सब लोग उसको ज़रूर देखें, दूसरे लोगों को भी अपने साथ में ज़रूर जोड़ें ताकि वो भी अपनी जो है कंसेप्चुअल स्टडी को कंटिन्यू कर सके।